मॉर्निंग क्लास थर्ड आज है बच्चों आपका हिंदी व्याकरण का पेपर। तो हिंदी व्याकरण में देखिए, सबसे पहले आपने अपनी कॉपी उठानी है, उसके बाद जो आपको अपना वहाँ पे नाम लिखना है, अपना क्लास और सब्जेक्ट, ओके, इसको फिल करना है। उसके बाद ध्यान से पेपर सुनिएगा, ठीक है। तो सबसे पहला प्रश्न है बच्चों आज आपका, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों के विलोम लिखिए। कुछ शब्द दिए हैं, उनके आपको विलोम लिखने हैं, तो ध्यान से सुनिए कौन से शब्द हैं। आप लिखते सुनते सुनते अपनी कॉपी पे इसको उतार सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला शब्द है सुख, सुख। दूसरा है आशा, दूसरा आशा। तीसरा शब्द है आगे। चौथा है जन्म, ठीक है, आप लिखते भी चाहिए इनको, जन्म। पांचवा शब्द है आपका अंधकार और छठवां शब्द है हानि। सेवन पे देखिए रोगी और एट पे दोस्त, नाइन पे देखिए सत्य और टेन पे धनी, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको बता देती कौन कौन से शब्द ये हैं। सुख, आशा, आगे, जन्म, अंधकार, हानि, रोगी, दोस्त, सत्य और धनी। इन शब्दों के आपको क्या लिखने हैं बच्चों? विलोम शब्द। विलोम होता है अपोजिट, जो आप उल्टा शब्द उसका लिखते हैं, ठीक है, तो उनको आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू, सही कथन के सामने सही का और गलत के सामने गलत का आपको निशान लगाना है। तो सही पे ये निशान लगेगा और गलत पे ये वाला निशान लगेगा। तो इसमें देखिए क है माली पुल्लिंग है, अगर पुल्लिंग है तो सही और गलत है तो गलत का निशान। ख गाय पुल्लिंग है। ग देखिए लिंग के तीन भेद होते हैं। और घ देखिए चूहा स्त्री लिंग है। ग नर, नर का स्त्रीलिंग औरत है, नर का स्त्रीलिंग औरत है। तो इन पे आपको क्या करना है, जो सही है उस पे सही का निशान और जो गलत है उस पे गलत का निशान आपको लगाना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ जाइए।
क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए बच्चों, निम्नलिखित की परिभाषा लिखिए। आपको इनकी परिभाषा लिखनी है, एक एक लाइन की आपकी इनकी परिभाषा है। तो सबसे पहले आपको लिखनी है लिंग की परिभाषा कि लिंग किसे कहते हैं और वचन, वचन किसे कहते हैं और सर्वनाम क्या है, किसे कहते हैं सर्वनाम, क्रिया विशेषण। तो इनके आपको परिभाषा लिखनी है, इनके बारे में आपको लिखना है कि क्या होते हैं। आगे चलिए question number four, question number four पे देखिए, उचित मिलान कीजिए। आपको इसमें क्या करना है, मैच करना है, मिलान करना है। इधर लिखा है काली, खट्टा, ईमानदार, ठंडा, रंग बिरंगे, गुलाबी। और इधर से देखिए फ्रॉक, कोयल, आदमी, संतरा, शरबत, फूल। ओके, तो आपको इनको क्या करना है, मैच करना है, मिलान करना है। अब देखिए यहाँ पे मैंने चार प्रश्न दिए हैं, तो ध्यान से इनको सुनिए। अपने आप होने वाली कोई चार क्रियाएं लिखें। ये क्रिया जो आपको पाठ पढ़ाया था मैंने, तो कुछ क्रियाएं क्या होती है अपने आप में होती हैं, ठीक है, तो उन क्रियाओं को आपको इसमें लिखना है। तो चार क्रियाएं आपको लिखनी है। विशेषण और विशेष्य युक्त दो उदाहरण दीजिए। विशेषण के और विशेष्य युक्त दो उदाहरण आपको देने हैं। ये विशेषण जो आपका लेसन था उसमें पढ़ाया था मैंने। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, कोई चार क्रियाएं बताइए जिन्हें आप विद्यालय में आने से पहले करते हैं। ये भी आपका क्रिया जो लेसन था उससे आपको मैंने पढ़ाया था। तो कोई चार क्रियाएं लिखनी है। क्रिया मतलब काम जो आप करते हैं विद्यालय आने से पहले, तो उनको आपको इनको लिखना है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित शब्दों के निम्नलिखित शब्दों को बहुवचन, एक वचन से बहुवचन बनाइए। ठीक है, ये कुछ शब्द दिए हैं, इनको क्या करना है आपने, एक वचन से बहुवचन बनाना है, एक से अनेक। ठीक है ना। आँख, घोड़ा, चिड़िया और कहानी। ठीक है, इनके आपने क्या करने हैं, बहुवचन बनाने। तो ध्यान से अपना पेपर एक बार पहले सुन लीजिएगा, उसके बाद इसको ध्यान से करिएगा। हैंडराइटिंग अच्छी बनाइए। Best of luck.